हेलो थ्री एन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोगों को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। चैनल में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा तो उसे जरूर से प्रेस कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो पे जाकर एक प्यारा सा comment भी ऑल्सो कर देना। तुम लोग को पता है जो battle of the magic world है ना, वो पहले अगर तुम लोग गूगल में सर्च करो तो नहीं आता था, लेकिन अब अगर तुम लोग सर्च करोगे तो वो गूगल में आ रही है भाई। तो तुम लोग भी जाकर गूगल में ट्राई करो एक बार सर्च करने की, battle of magic world pocket FM, सीधा सीधा novel ओपन हो जाएगी तुम लोग के सामने। और राइटर को जाकर थोड़ा सा बोलो यार कि चैप्टर वैप्टर अपलोड करे, साला हम पढ़ चुके हैं इतना तो अब हम आगे की स्टोरी जानने के लिए क्यूरियस हैं कि साला होने क्या वाला है। ये जो दो बहनें हैं ना, ये जोयान की भाई कहकर ले लेने वाली हैं। जोयान इन दो बहनों के बीच में ही उलझा हुआ है, इनकी बेवकूफ़ी और चूतियापे में। एक प्रॉब्लम में पड़ती है और ये उसे बचाता रहता है, दूसरी बहन इसे मक्खन लगाती रहती है कि उसे बचा लो। खैर छोड़ो, आ जाते हैं अपन लोग इस novel के पिछले एपिसोड पे जो कि काफ़ी शानदार था, जहाँ हम लोगों ने देखा हुआ था कि जोयान लिनियान, लिनियान ही था ना, हाँ लिनियान सिटी के अंदर पहुंच चुका होता है। लिनियान जो सिटी होती है वो काफ़ी एसेंट सिटी थी जिसे एक एट स्टार डाउडी लेवल के वॉरियर ने बनाया था। अब एट स्टार वाला डाउडी तो मर चुका था या जहां होगा नहीं पता, लेकिन ये जो प्लेस था ये काफी स्ट्रॉन्ग था। सिटी गेट के अंदर ऑब्वियसली आप जब तक डाउसेंग लेवल या फिर उसके ऊपर के वॉरियर नहीं है या एक हाई लेवल के अल्केमिस्ट, आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। साथ ही साथ जैसे ही जॉन यहाँ पे अंदर एंटर होता है, एक बंदा जॉन से चौड़े आ जाता है कि ओए इज्जत दो हमें। जो देखकर जॉन इस पे ज्यादा ध्यान नहीं देता तो ये जॉन के ऊपर अटैक कर देता है और जॉन एक लाफा इसके कान में बजाता है और बंदे का मानसिक संतुलन हिल जाता है। बंदे को समझ में आ जाता है बाप बाप होता है। लेकिन तभी पीछे सोल्जर कहता है अगर तुम लोग लड़ना चाहते हो तो सीधा चले जाओ एरिना की तरफ। जो देखकर ये दोनों एरिना की तरफ चले जाते हैं। एरिना में दो लोग पहले से लड़ रहे थे जिनमें से एक मर जाता है, जिसके बाद जॉन कहता है हम लोग भी लड़ना चाहते हैं, लेकिन एक बंदा कहता है ओए लाइन में लग। उसी टाइम पे दो पावरफुल और आते हैं जिन्हें देखकर ये लोग डर कर कांपते हुए कहते हैं डाउडी और पीछे हट जाते हैं। जिसके बाद हमने देखा था कि दो लोग जो आए थे वो थे जिया मेंगसुई यानी कि जिया फैमिली का यंग मास्टर और बू सुआंग बू फैमिली, बू फैमिली का यंग मास्टर। हालांकि इनके बीच बैटल हुई थी कि तभी इन दोनों के ग्रैंडफा आ जाते हैं और कहते हैं कोई बात नहीं, इन दो लौंडों को लड़ने दो, देखे तो कौन स्ट्रॉन्ग है। जिसके बाद इन दोनों के बीच की बैटल स्टार्ट हुई थी जो कि पहले तो ड्रॉ में एंड होती है, जिसके बाद ये लोग अपनी ट्रू बैटल पावर को शो करना शुरू कर देते हैं। एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो ये जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होता है। आओ देखते हैं अब इस एपिसोड में क्या होगा। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में जिया मेंगसुई तुरंत ही कहता है वो फैमिली के ईगोइस्टिक गार्बेज हमारी इस फाइट के बाद आखिरकार पता चल ही जाएगा कि कौन गार्बेज है। जिया मेंगसुई गुस्से में हंस रहा होता है और यहाँ पे उसके जो वर्ड होते हैं पूरी तरीके से डिसरिस्पेक्टेड वे में होते हैं। जिया मेंगसुई को पता था कि जितना वो फैमिली के यंग मास्टर को गुस्सा दिलाएगा उसके लिए जीतने के चांसेस उतने ही ज्यादा बढ़ जाएंगे, इसीलिए वो ऑब्वियसली यहाँ उसकी बेइज्जती करने के लिए कोई भी मौका नहीं छोड़ रहा होता। जो देखकर वो भी तुरंत ही कहता है मैं भी तुम्हारा चेहरा तोड़ दूंगा और तुम्हारी जड़ें उखाड़ दूंगा। तुम्हें खुद पे बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस है ना, मैं तुम्हारे कल्टीवेशन को तबाह करके तुम्हें मरने के लिए छोड़ दूंगा।
जिससे तुम कभी भी ऊपर नहीं पाओगे, ना जी पाओगे, ना मर पाओगे। इस टाइम पे एक बात तो क्लियर थी कि बोजियांग को काफी ज्यादा गुस्सा आ गया था, जिसके बाद उसके हाथ में एक स्टिक दिखाई देती जो दर्जनों मीटर लंबी हो चुकी होती है। साथ ही अगर ये छड़ी किसी के ऊपर टकरा जाए तो यह उसे मांस के पेस्ट में बदल सकती थी, जो देखकर जिया मिंगसुई हंसते हुए कहता है, एक लापरवाह पर्सन हमेशा ही एक लापरवाह पर्सन होता है। ये बात सिर्फ इतनी है कि तुम्हारे पास बस कुछ ताकत है। और इतना कहते हुए जिया मिंगसुई अचानक ही हवा में गायब हो गया होता है और इसके बाद एक जोरदार आवाज आती है और वो जियांग का जो गदा होता है वो नीचे बैटल एरिया से टकराया था। किसी को भी पता नहीं चला था कि अभी क्या हुआ, लेकिन उसके गधे के नीचे टकराने से फ्लोर को जरा सा भी नुकसान नहीं हुआ था, जिससे पता चला होता है कि ये फ्लोर कितना स्ट्रांग था। दूसरी तरफ जो जिया मैंगसुई होता है वो बाल बाल यहाँ बोजियांग के अटैक से बचा हुआ होता है और वो तुरंत ही पीछे आकर यहाँ जिया मैंगसुई बोजियांग को देखता है। साथ ही वो सीधा ही समझ गया था कि बोजियांग के पास, क्योंकि उसने अभी अभी अटैक किया है और उसका जो ये गदा है क्योंकि उसने इसे बड़ा किया हुआ है, इसीलिए वो क्लोज बैटल में इतना ज्यादा अच्छा नहीं होगा। वो तुरंत ही उसके क्लोज जाकर अपने स्वॉर्ड अटैक को उसकी चेस्ट की तरफ कर देता है। साथ ही उसने अपनी जो स्वॉर्ड होती है उसे बोजियांग की चेस्ट को चीरते हुए और हर जगह पर खून बिखरते हुए देखा था और यह देखते हुए कि जिया मेंगसुई ने मौके का फायदा उठाया है, बोजियांग जल्दी में नहीं होता और एक क्रूअल कोल्ड स्माइल के साथ हंसता है और अचानक ही वो अपने गधे को छोड़ देता है और पता नहीं कब उसके हाथ में एक चमकती हुई कोल्ड स्वॉर्ड आ जाती है और उस स्वॉर्ड से एक तेज ड्रैगन रोर निकलता है। ये ड्रैगन रोर सभी डायरेक्शन में फैल गया होता है, यहाँ तक कि जिया मेंगसुई जो वो जियांग के सामने था वो एकदम शॉक हो चुका होता और एकदम कोइंसिडेंट कांस्टेंट, जैसे कि वो मानो फ्रीज हो गया हो। जाहिर तौर पर वो जियांग के इस सडन बैटल चेंज के बारे में उसने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। ये जो बैटल स्किल था बोजियांग का, ये होता है dragon roar of all direction. जितना कहने के बाद ही जो ये नॉर्मल स्वॉर्ड होती है वो जियांग के चारों तरफ दो बार चक्कर लगाती है और तुरंत ही जिया मेंगसुई के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ गई होती है एट रेड ब्लड ड्रैगन्स में। साथ ही मंच के नीचे ड्रैगन का जो रोर होता है वो धीमी आवाज में उठा हुआ होता है। दूसरे पास पास बैठे हुए जो लोग होते हैं वो अभी भी हैरान होते हैं क्योंकि ये जो ड्रैगन रोर था ये बैटल फील्ड के चारों तरफ लगी हुई बैटल फील्ड के कारण काफी हद तक सप्रेस हो गया था, लेकिन इस रोर अटैक से निकलने वाले औरे को महसूस ये लोग कर सकते थे। और इसमें कोई शक की बात नहीं थी कि जो dragon roar sonic wave attack था ये बेहद तेज और शार्प वेब अटैक था जो किसी को भी एक पल के लिए हैरान कर सकता था। और ये वो जियांग का जिया मेंगसुई के ऊपर किया गया एक हिट एंड अटैक भी था, जिसके कारण जिया मेंगसुई को अपने मन में और सोल में बेहद तेज पेन महसूस हुआ था। दूसरी तरफ उसी टाइम पे ब्लड रेड एट ड्रैगन्स तुरंत ही उसकी तरफ बढ़ने लगते हैं। ऐसा लग रहा था मानो जैसे ये ड्रैगन आइस उसे घूर रही हो और जिंदा निकल जाना चाहती हो। उसका पूरा का पूरा जो शरीर होता है वो ठंडा पड़ गया होता है। साथ ही यहाँ पे तो जिया मेंगसुई ये भी भूल चुका होता है कि वो एरिना में खड़ा होकर बैटल कर रहा था। दोस्तों जब जिया मेंगसुई को बो जियांग अपने ब्लड स्वॉर्ड से डरा हुआ देखता है तो अचानक ही खुश दिखाई देता है। आखिरकार अपोनेंट की ये सिचुएशन उसके लिए जीत को इकट्ठा करने का सबसे अच्छा तरीका था।
दूसरी तरफ यहाँ पे बोजियांग यह सोच रहा होता कि क्या उसे जिया मेंगसुई को मार देना चाहिए, क्योंकि इस तरीके से वो एक स्ट्रॉन्ग ओपोनेंट को खो देगा। हालांकि जो जिया मेंगसुई काफी ज्यादा चूतिया और बेकार की बातें करने वाला पर्सन है, लेकिन निश्चित तौर पर उसका जो टैलेंट और कल्टीवेशन है वो बेकार नहीं है और वो भी काफी टैलेंटेड पर्सन में से एक है। हालांकि बोजियांग अपने हाथ की ब्लड स्रॉड ड्रैगन स्किल से जीत तो सकता है, इसीलिए वो तुरंत ही कहता है जिया मेंगसुई याद रखना अगली लाइफ में मेरे ओपोनेंट मत बनना। और उसके बाद ये जो स्रॉड होती है आगे बढ़कर जिया मेंगसुई को काटने ही वाली होती है, जो कुछ टाइम के लिए अपने सोचने समझने की स्ट्रेंथ को खो चुका होता है। नीचे सभी लोगों की सांसें जकड़ गई होती है, बॉडी अकड़ गई होती है। उन्हें नहीं पता था कि क्या इस अटैक से जिया मेंगसुई मार दिया जाएगा। पूरा लिनचैन सिटी कुछ टाइम के लिए लाइवली हो गया होता है। हालांकि जैसे ये स्रॉड अटैक जिया मेंगसुई के गले को टच करता है, अचानक एक तेज ब्राइट पर्पल लाइट अपेयर होती है, जो तुरंत ही एक पर्पल स्क्रीन या कहें तो शील्ड में बदल जाती है, जो जिया मेंगसुई को घेर लेती है। दोस्तों बोजियांग का जो ब्लडी डैगर या स्रॉड जिया मेंगसुई के खोपड़े तक पहुंच गया होता है, उससे बूम की आवाज आती है और वो दूर की तरफ चला जाता है। साथ ही ये कोई और नहीं बल्कि जिया दे हुआ होता है, जिसने अचानक से एक्शन लिया होता है। जब वो युनसैन अपने पोते के ऊपर जिया देहुआ को अटैक करता हुआ बैटल में इंटरफेयर करता हुआ देखता है तो वो तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है, बूढ़े बेशरम आदमी, क्या तुम इतने ज्यादा फट्टू हो? क्या तुमने ही अभी नहीं कहा था कि इन छोटे लड़कों के बीच के बैटल को इन्हें खुद ही सॉल्व करना चाहिए? तो क्या हुआ, अब क्या तुम्हारी फट गई बेशर्म इंसान? वो युनसैन अचानक ही नाराज हो गया होता है जब उसने जिया देहुआ को उसके ऊपर अटैक करता हुआ देखा था, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, कितने बेशर्म इंसान हो तुम, क्या तुम चाहते हो कि मैं अपने पोते को अपने सामने मरता हुआ देखूं आपके पोते के हाथों? मेरा पोता आपके पोते से कैसे हार सकता है? जो सुनकर तो वो युनसेन का चेहरा एकदम काला पड़ गया होता है और उसकी आंखें जिया मेंगसुई पर टिकी हुई होती हैं, जो बैटल फ्लोर पर खड़ा हुआ होता है एकदम उदास तरीके से। उसकी आंखें एकदम ब्लैक ग्रीन साइन हो रही होती है, जैसे कोई जहरीला सांप हो जो अपने खाने की तरफ देख रहा हो। हालांकि जिया मेंगसुई का कल्टीवेशन डाउडी लेवल तक पहुंच गया था, साथ ही उसने काफी सारे हिडन स्किल्स भी सीखे थे। दूसरा बोजियांग उसने अपने क्लेन की हिडन टेक्निक सीख रखी थी, जो थी dragon roar of the all direction, और इतनी कम एज के अंदर ऐसे कल्टीवेशन लेवल को हासिल कर पाना उसे यहाँ के हजारों टैलेंटेड लोगों या आसपास के प्लेसेस में सबसे टैलेंटेड बंदा माना जा सकता था। यहाँ तक कि वो युनसैन भी उसे काफी ज्यादा अप्रिसिएट करता था। दूसरा जिया मेंगसुई जो खोपड़ी सुन्न तरीके से बैटल फील्ड में पसीने से तरबतर खड़ा हुआ होता है, उसका चेहरा एकदम लाल होता है और पैर कांप रहे होते हैं, जिससे देखा जा सकता था जिया मेंगसुई इस समय कितने दबाव में था। और जो ये स्ट्रॉन्ग प्रेशर होता है जो वो युनसैन के आंखों का प्रेशर होता है, ये जो प्रेशर था ये बू युनसैन का प्रेशर होता है, क्योंकि युनसैन यहाँ पे एक टक जिया मिंगसुई को देख रहा होता है और ऑब्वियसली ये पावर लेवल के बीच का गैप था और उसे ऐसा महसूस हो रहा होता है जैसे कोई गॉड उसे घूर रहा हो, जिसके कारण उसे खड़े खड़े भी काफी ज्यादा डर महसूस हो रहा था और उसकी आंखों से ही उसे पहाड़ जैसा महसूस हुआ था जिससे उसकी सोल कांप रही होती है। और आखिरकार यही तो डिफरेंस था स्ट्रांग और वीक लोगों के बीच और पावर के बीच। युद्ध के मंच में ऐसा अनोखा सीन देखने के बाद भीड़ में खड़े होकर जो यान की आंखें भी सिकुड़ चुकी होती हैं और वो बुदबुदाते हुए कहता है, वो युंगसेंग वास्तव में काफी पावरफुल है। वो एक नजर में ही वन स्टार डू एम्परर जियांगसुई को इतना ज्यादा वीक महसूस करा सकता है। ऐसा लगता है कि डाउडी के बीच का जो अंतर है वो अदर लेवल्स के बीच के अंतर से काफी अलग है। यहाँ तक कि अगर मैं उसके खिलाफ लड़ूं तो भले ही मैं अपनी पूरी कोशिश भी करूं, फिर भी अंत में मेरा उसके खिलाफ कोई मुकाबला नहीं होगा, जबकि यह सिर्फ एक सिक्स स्टार डाउडी है। डुइकी कॉन्टिनेंट के जो एंसेस्टर्स यहाँ पे आए होंगे फिर वो कितने पावरफुल होंगे। इसी टाइम पे एशियन कॉन्टिनेंट पर एक एशियन पैलेस के अंदर एक शहर में, यह शहर जो काफी ज्यादा पावरलेस होने का एहसास करा रहा होता है, जो यान को महसूस हो रहा होता है कि वो जो डुइकी कॉन्टिनेंट में गॉड था वो इस एशियन कॉन्टिनेंट के सिर्फ एक कॉन्टिनेंट के एक छोटी सिटी के अंदर वास्तव में कुछ भी नहीं के बराबर है। हालांकि जॉन अभी भी अपने दिल में इस एहसास को काफी ज्यादा अच्छा मान रहा होता है, क्योंकि यह एहसास जॉन ने काफी लॉन्ग टाइम पहले ही खो दिया था। कम से कम अब जॉन के दिल में एक स्ट्रॉन्ग बनने का थॉट था और हर एक लेवल को क्रॉस करने का। जॉन तुरंत ही कहता है, मैं स्ट्रॉन्ग बनना चाहता हूँ, वरना मैं जिन लोगों को प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ मैं उन्हें प्रोटेक्ट कैसे करूंगा। दूसरी तरफ जो जदुओंग होता है वो जब अपने पोते को बैटलफील्ड के अंदर लाल चेहरे के साथ कांपता हुआ देखता है तो वो उसकी बॉडी को सहारा देने के लिए देखता है कि तीन फुट की स्रॉड का यूज कर रहा है। अगर जिया मेंगसुई के पास वो स्रॉड नहीं होती तो वो अब तक जमीन में गिर गया होता। यह देखकर ऑब्वियसली उसका ग्रैंडफादर शांत कैसे बैठ सकता था। उसे पता था कि यह व्यू वो युन सैंग की पावर है और उसके प्रेशर में आखिरकार उसकी कमिटमेंट कितनी भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, वो अभी भी उसके सामने कुछ भी नहीं के बराबर होगा। तभी अचानक एक खर्राटे की आवाज आती है और वो युन सैंग की जो पावर का प्रेशर जिया मेंगसुई के ऊपर बन रहा था वो अचानक ही गायब हो जाता है। दोस्तों अब जिया मेंगसुई को पता था कि उसके ग्रैंडफादर ने एक्शन लिया है, इसीलिए वो मदद नहीं कर सका होता, लेकिन एक राहत की सांस लेता है। यहाँ पे इस टाइम पे जो जिया मेंगसुई की हालत थी वो किसी ग्रेट ग्रैंड बैटल के बाद हुई हालत से भी ज्यादा बदतर लग रही थी। जिया मेंगसुई पूरी तरीके से थक कर पसीने से पीले चेहरे के साथ लाल हो चुका होता है। उसकी छाती ऊपर नीचे हो रही होती है और वो जोर जोर से हाँफ रहा होता है और अपने पोते को हाँफता हुआ देखकर जूद हुआ गुस्से में आ गया होता है। वो तुरंत ही कहता है, ओल्ड मैन बो, अपनी सिक्स स्टार डाउडी की पावर के साथ तुम वास्तव में एक जूनियर के ऊपर अपनी पावर का यूज करने की हिम्मत करते हो। तुम्हारे पास क्या स्ट्रेंथ है? क्या तुम अब पुराना चेहरा अपना नहीं बचाना चाहोगे? अगर आपके पोते ने dragon roaring in all direction का यूज नहीं किया होता तो आपका पोता आपकी ताकत के साथ मेरे पोते से बेहतर कैसे हो सकता था? इसके अलावा हमने जो कहा वो ये था कि उन्हें कॉम्पिटिट करने दें और यहीं खड़े रहें, लेकिन आपका पोता तो मेरे पोते को मारने की कोशिश कर रहा है। अगर मैंने उस टाइम पे उसे नहीं रोका होता तो क्या मेरा ग्रैंडसन अब तक डेड बॉडी में नहीं बदल गया होता? तो क्या मैं उसे एक छोटा सा सबक भी नहीं दे सकता था? इसमें क्या गलत था? जो देखकर वो यूनसेन भी तुरंत ही कहता है, तो क्या तुम्हें लगता है कि वो फैमिली को धमकाना इतना आसान है? उसकी आवाज एकदम तेज होती है और ऊंची भी, जैसे वो खुले तौर पर ड्रैगन की तरह रोर कर रहा हो। जो देखकर जूदुआ तुरंत ही कहता है, वाह ओल्ड मैन, तो तुम वास्तव में अपने किए पर एम्बेरस नहीं हो। मेरा ग्रैंडसन भी अपनी फैमिली के ड्रैगन रोड टेक्निक का यूज कर सकता है। अगर तुम्हें भरोसा नहीं तो उसे उसका फैमिली बैटल स्किल या क्लेन बैटल स्किल यूज करने दो, फिर देखते हैं कि किसका ग्रैंडसन स्ट्रॉन्ग है। वो तुरंत ही कहता है, चाहे एनिमी कितना भी वीक हो या कितना भी स्ट्रॉन्ग, आप कभी भी बैटल में उसके ऊपर पावर का यूज नहीं कर सकते। आपने बैटल फील्ड के रूल्स को वायलेट किया और मेरे जिया फैमिली के मेंबर या डिसेंडेंट के ऊपर अटैक किया, तो बताइए आपकी वो फैमिली उस पर्सन को कैसे बताएगी कि आपने रूल्स तोड़े हैं, तो क्यों तोड़े? जब वो बो युनसेन जिया देहुआ को उस अजीब पर्सन के बारे में बात करते हुए सुनता है तो उसके इंप्रेशन बदल जाते हैं और वो फिर से नॉर्मल होते हुए कहता है, इसे मैं कैसे समझाऊंगा, ये मेरा काम है, लेकिन मुझे तुम्हारे पोते द्वारा किए गए आज के काम को मैं जरूर याद रखूंगा। वो युनसेन द्वारा क्रूअल वर्ड कहे जाने के बाद वो जियांग को लेकर वो तुरंत यहाँ से चला जाता है। जैसे ये दोनों लोग चले गए होते हैं, सी फांग फाइटिंग स्टेज का बैटल रुक गया होता है और अगली बैटल स्टार्ट हो जाती है। जैसे ही जुआन और हापेजेड मैन जो मंच के ऊपर पहले गेट के बाहर फाइट कर रहे थे, वो जैसे ही मंच में एंटर होने वाले होते हैं कि एक पीले चेहरे वाला आदमी तुरंत ही जुआन की डायरेक्शन में आ जाता है। साथ ही जो पर्सन अभी अभी भागा होता है वो उसी हाफ एजेड मैन के पास आता है और अचानक ही उसके कान में कुछ फुसफुसाता है, जिससे उस पर्सन की आंखें और चेहरे अचानक बदल गए होते हैं और वो तुरंत ही कहते हैं, लड़के तुम आज लकी हो, आज मुझे किसी जरूरी काम से जाना है, वरना तुम आज यहीं मारे जाते। और इतना कहने के बाद वो आदमी अजीब तरीके से मुस्कुराता है। वो तुरंत ही कहता है, मुझे कहना होगा तुम्हारा लक वास्तव में काफी अच्छा है, वास्तव में अच्छा, तो चले जाओ। अगर मैं अगली बार फिर तुम्हारे पास आया तो हो सकता है कि तुम इस बार की तरह लकी ना हो और मेरे हाथों मार दिए जाओ। इस बंदे की आवाज और बातों को सुनकर जुआन को ऐसा लग रहा होता है जैसे कोई जोक मार रहा हो, क्योंकि इस पर्सन की जो पावर थी वो सिक्स स्टार फाइटिंग सेंट से ज्यादा नहीं थी और इस पावर को देखते हुए जो यान के लिए ये पावर सीरियस लेने लायक जरा सी भी नहीं थी। साथ ही इस बंदे ने देखा था कि जो यान का जो ऑरा है वो उससे वीक है, वो सिक्स स्टार के इंटरमीडिएट पर है जबकि जॉन स्टार्टिंग, इसीलिए उसने जो यान को नाराज किया था, जबकि बेचारे को पता भी नहीं था कि जो यान की जो रियल पावर वो टी टू स्टार डाउडी के ऊपर है, जिसके बाद ऐसे ऐसे ट्रम्प कार्ड्स हैं जिनमें से एक का भी सामना वो नहीं कर पाएगा। लेकिन आखिरकार कौन ही इस बात पे भरोसा करेगा कि इतना यंग दिखने वाला लड़का वास्तव में टू स्टार डाउडी हो सकता है। हालांकि यहाँ पे जो यान भी भूल गया होता है, उसने अपनी पावर को छिपा कर रखा हुआ है। अगर वो यहाँ पे टू स्टार डाउडी की ट्रू पावर को रिवील करता है तो ये काफी ज्यादा गलत होगा।
हाफ़ एजेड मैन के चले जाने के बाद इस बंदे को थोड़ा सा टॉर्चर करके समझाने का जॉन का जो थॉट होता है, वो जॉन अपने दिमाग से निकाल देता है और कुछ पूछताछ के बाद जॉन को अंततः पता चलता है कि जियो युआन जैसा वो ढूँढने के लिए आया है, उसे सोल सीजिंग एम्पायर के तौर पर जाना जाता है, जो कि लिन सिटी से 1300 मील दूर कैंगलोंग माउंटेन नाम के एक प्लेस की एक गुफा पर है, लेकिन कोई भी सीधे तौर पर उसे नहीं जानता। जो कैंगलोंग माउंटेन है, वो कैंगलोंग माउंटेन रेंज से रिलेटेड एक जायंट माउंटेन पीक है, जो लिंचन सिटी से 1300 मील दूर एक्सट्रीम बेस्ट डायरेक्शन के पास है। और किसी ने एक बार बहुत टाइम पहले एम्परर जियो युआन को वहाँ पे देखा था। साथ ही कई लोग यहाँ पे उसकी तलाश में आए थे, लेकिन अंत में कोई भी उसे नहीं मिला। साथ ही जो कैंगलोंग माउंटेन रेंज थी, ये पहले की तरह बिज़ी नहीं होती। और ये सन्नाटा जो होता है, वो एक टाइम फिर से लौट आया होता है। साथ ही इसे काफ़ी ज़्यादा दुर्गम भी कहा जा सकता था, यानी उस माउंटेन रेंज पे ट्रेवल करना या चढ़ना या वहाँ के एरिया को कैप्चर या कवर करना मुश्किल था। जिसके बाद नीले आसमान में काले कपड़ों में लिपटा हुआ जो जियो यान होता है, वो आगे की तरफ़ बढ़ रहा होता है। जॉन तुरंत कहता है, मैं हैरान हूँ, क्या सीनियर जियो युआन जिसे सोल रिवर एम्परर कहते हैं, क्या वो मेरे ड्यूकी कॉन्टिनेंट के जियो क्लेन के एंसेस्टर हो सकते हैं? अगर ऐसा हुआ तो यह वास्तव में काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। कैंगलोंग माउंटेन अपने नाम के अकॉर्डिंग ही था। दूर से देखते हुए ऊँची ऊँची माउंटेन पीक्स ऐसा लग रहा होता जैसे तेज तलवारें आसमान के सीने में गड़ा दी गई हों। साथ ही इनके अंदर से एक एशियन अट्रैक्शन रिलीज़ हो रहा होता है, जो लोगों को काफ़ी ज़्यादा सरल और सीरियस एहसास करा रहा होता है। साथ ही कैंगलोंग माउंटेन रेंज बेहद खड़ी होती है और काफ़ी बड़ी होती है। साथ ही इस टाइम पे जॉन की स्पिरिचुअल पावर के साथ वो हज़ारों मील के एरिया का पता लगाने में कैपेबल था। और केवल तीन घंटे की खोजबीन के बाद जॉन को अभी भी ये उतना ही आसान महसूस होता है। जॉन आसपास के एरिया को चेक नहीं कर पा रहा था ज़्यादा डिटेल के साथ। जॉन तुरंत कहता, अगर मैं वास्तव में इसी तरीके से चेक करता रहूँ तो मुझे हज़ारों मील के दायरे वाले कैंगलोंग माउंटेन को पूरी तरीके से स्कैन करने में लगभग तीन दिन लग जाएँगे। हालाँकि ये काफ़ी छोटा था, लेकिन इसमें जॉन की जो स्पिरिचुअल पावर है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो जाएगी। साथ ही अगर कोई भी स्ट्रॉन्ग पर्सन जॉन की स्पिरिचुअल पावर को सेंस कर लेता है तो जो यान भी खतरे में पड़ सकता था। इसलिए जोयान यहाँ पे इस टेक्निक के बजाय डिसाइड करता है कि वो इस कैंगलोंग माउंटेन के एरिया के पास जाएगा। हालाँकि नॉर्मल सिचुएशन में कोई भी इतना इडियट नहीं था कि जो यहाँ पर ऐसे माहौल में आएगा, लेकिन ऑब्वियसली जॉन हमेशा ही ब्रेव और करेजफुल था और खतरों का सामना करना जोयान को पहले से ही पसंद था। जिसके बाद जोयान तुरंत ही एक शांत वैली को ढूंढता है और वहाँ पालथी मारकर बैठ जाता है जो कैंगलोंग माउंटेन के क्लोज होती है। और इसके बाद उसकी जो आईब्रो होती है उससे छोटे छोटे पार्टिकल्स निकलने लगते हैं जो सभी डायरेक्शंस में फैलने लगते हैं। जॉन अब आसपास के एरिया को खोजना शुरू कर देता है। जो यान की जो स्पिरिचुअल पावर के क्लस्टर्स होते हैं, देखते ही देखते पूरे कैंगलोंग माउंटेन को कवर करना शुरू कर देते हैं, लेकिन वास्तव में माउंटेन पीक काफ़ी बड़ी थी, जिसके बाद ये चार दिनों तक चलता रहता है और जॉन की स्पिरिचुअल पावर चार दिनों तक बिना रुके खोज कर रही होती है, जिसपे जॉन ने बहुत सारी स्पिरिचुअल पावर को भी खत्म कर दिया था और ये भी कहा जा सकता है कि वो अब अब इसे बनाए रखने में कैपेबल नहीं था। जॉन की आँखें लगभग खून से लथपथ होती है और चेहरा पीला। इन चार दिनों के बाद जोयान ने जब इस माउंटेन रेंज को पूरी तरीके से स्कैन कर लिया होता है, साथ ही साथ कुछ प्लेसेस का जोयान ने कई बार निरीक्षण किया था और स्कैन किया था, लेकिन जॉन को कुछ भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पता नहीं चला था, केवल पहाड़ और पानी के अलावा। जॉन तुरंत ही कहता, सीनियर जियो युआन, क्या वो अभी भी यहाँ कल्टीवेट कर रहे हैं? इस बड़े माउंटेन को खाली देखकर जॉन खुद से ही बुदबुदाता है। जॉन से सौ मील दूर पर एक फॉरेस्ट होता है और वहीं पे मोटे सनी से कपड़े पहने हुए एक ओल्ड मैन दिखाई देता है। हालांकि जॉन ने उस पर ध्यान नहीं दिया था, लेकिन यह पर्सन अभी भी हवा में तैर रहा होता है। साथ ही अस्सी वर्ष के ओल्ड मैन ने जॉन की तरफ देखा होता है और चुपचाप बुदबुदाते हुए कहा होता है, यह यंग मैन डाउडी है, लेकिन यह है कौन और यह मुझे इतना फैमिलियर क्यों महसूस कराता है? ये बस एक फैमिलियर स्मेल है जो किसी और चीज के साथ मिक्स महसूस होती है, लेकिन आखिरकार यह है कौन और मैं इसे जानता क्यों नहीं? क्या मैं इससे पहले कभी मिला हूँ? ये ओल्ड मैन काफी देर तक चुप रहता है और धीरे धीरे अपना सिर हिलाता है और तुरंत ही कहता है, वास्तव में ये छोटा लड़का सचमुच थोड़ा मिस्टीरियस है। मुझे नहीं पता इसमें ऐसा क्या है जो मुझे इतना फैमिलियर महसूस कराता है, लेकिन मुझे लगता है मुझे इस लड़के से मिलना चाहिए और पता तो चले कि इसका इरादा क्या है। जितना कहने के बाद ओल्ड मैन अचानक ही गायब हो गया होता है और आसमान में कोई भी हलचल नहीं होती। जिन लोगों को ऐसा महसूस हो रहा था, जिससे मानो ऐसा महसूस हो रहा था जैसे ये ओल्ड मैन कभी भी आसमान में दिखाई ही नहीं दिया था। दूसरे जॉन यहाँ हार मानने को तैयार नहीं होता और कुछ प्रीसेस प्लेसेस को एक बार फिर से स्कैन कर रहा होता है, लेकिन यहाँ इनफाइनाइट माउंटेन्स रेंज, रिवर्स और तालाब के अलावा कुछ भी नहीं होता है, केवल एक एशियंट एटमॉस्फेयर। जो देखकर जॉन कहता है, लगता है मेरी किस्मत इतनी भी अच्छी नहीं। सीनियर जो युआन को ढूंढना कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे मैं एक या दो दिन में कर सकता हूँ। और जियान उदास होकर मुड़ता है और तुरंत ही कहता है, मुझे नहीं पता सीनियर जियो युआन अब कहाँ मिलेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे लिनचैन में वापस लौटने के बाद सावधानी पूर्वक पूछताछ करनी चाहिए कि क्या सीनियर जियो युआन के बारे में कोई और खबर है। हालांकि जैसे ही जॉन यहाँ से जाने वाला होता है, अचानक ही एक अजीब सा ऑरा जॉन को महसूस होता है और जॉन की स्पिरिचुअल पावर उस अजीब पर्सन की तरफ फ्लो होने लगती है। जॉन की अजनबी आंखों के ऑरे के साथ जो पर्सन अभी अभी जॉन के सामने आया था वो केवल वन स्टार डाउसेंग लेवल जितना ही स्ट्रॉन्ग था। और इससे भी ज्यादा हास्यपद बात यह, क्या ऐसा लग रहा है ये पर्सन जैसे यहाँ पे मॉन्स्टर्स को मारकर उनके कोर को छीनने और उनके साथ कल्टीवेट करने के लिए यहाँ पर आया था। साथ ही उसके हाथ में एक वुडन एक्स होती है और वो यहाँ से लकड़ियां काट रहा होता है, जो देखकर जॉन काफी हैरान होता है। इस अस्सी साल के खूसट बुड्ढे को जिसके पास वन स्टार डाउ सेंग लेवल की पावर थी, तो वो कल्टीवेट करने के लिए टाइम का फायदा क्यों नहीं उठाता? अपना पेट भरने के लिए लकड़ियां काटने के लिए उसे क्या ही जरूरत है। हालांकि चाहे ये कल्टीवेशन हो या ना हो, लेकिन लकड़ी काटने से भी आपकी फिजिकल बॉडी और आपकी सहन शक्ति बढ़ सकती है। और इन चीजों का कल्टीवेट करने का सबसे अच्छा टाइम खुद को ट्रेन करना होना चाहिए। जॉन तुरंत कहता है, ये ओल्ड मास्टर, ये ओल्ड मास्टर एक फाइटिंग सेंट है, लेकिन अभी भी ये ऐसा क्यों है? यहाँ केवल तीन ही शर्तों के बारे में जॉन सोच सकता था। पहला, ये अस्सी साल का खूसट बंदा है जो कल्टीवेशन से तंग आ चुका है और उसके पास करने के लिए कुछ नहीं है। दूसरा, ये पर्सन अपनी पावर या किसी टेक्निक को सीखने के लिए यहाँ पे किसी विशेष टाइप के कल्टीवेशन के पाथ को फॉलो कर रहा है। या फिर तीसरा, इस ओल्ड मैन के पास कोई बड़ी या बूढ़ी साजिश है और ये लकड़ी काटने का इरादा दिखाकर यहाँ पे इसे छिपाने का कोशिश कर रहा है। हालांकि जॉन की राय में पहला मूवमेंट तो पूरी तरीके से इम्पॉसिबल है और तीसरा कुछ ज्यादा ही हार्ड, तो जॉन को लग रहा होता है कि ये दूसरा होगा, यानी ये किसी टाइप की बैटल स्किल के लिए इस पाथ को फॉलो कर रहा है। जिसके बाद जॉन तेजी से इस ओल्ड मैन की तरफ आ जाता है और इसके बाद जॉन उससे ज्यादा दूर नहीं, थोड़ी दूरी पर उतरता है और कहता है, ओल्ड मैन, मुझे नहीं पता था कि तुम यहाँ पर लकड़ियां काट रहे हो। जॉन ओल्ड मैन की तरफ देखता और एक स्माइल के साथ उससे बात कर रहा होता है, जिससे लोगों को ऑब्वियसली थोड़ा अच्छा लगे। दूसरा उसके सामने जो ओल्ड मैन होता है वो मुरझाए हुए चेहरे के साथ और झुर्री पड़े चेहरे के साथ कांप रहा होता है। ऐसा लग रहा होता है जैसे ये किसी भी टाइम पे गिर जाएगा। लेकिन जॉन की जांच के तहत ओल्ड मैन की जो बॉडी थी वो लाइफ पावर से भरी हुई थी और जॉन की स्पिरिचुअल पावर के इफेक्ट में ओल्ड मैन की बॉडी में कुछ भी अजीब नहीं होता। इसलिए जॉन को लग रहा होता ओल्ड मैन बहुत कुछ छिपा रहा है। तभी वो बंदा कहता है, मैं प्राउडफुल हूँ कि मैंने सीनियर को देखा, मैं यहाँ पे कल्टीवेशन करने के लिए लकड़ियों को इकट्ठा करने के लिए आया हूँ। आखिरकार मैं जिन स्किल्स को फॉलो करता हूँ वो कुछ स्पेशल स्किल्स हैं। ओल्ड मैन यहाँ पे बोल रहा होता है और काफी निराश भी लग रहा होता है। जॉन हैरान होता है कि ओल्ड मैन इतना ज्यादा निराश क्यों है, इसीलिए जॉन अपनी आंखें सिकोड़ता है और जॉन तुरंत ही पूछता है, ये इन लकड़ियों को इकट्ठा करने का तरीका क्यों है? जो सुनकर ओल्ड मैन जॉन को कोई जवाब नहीं देता। उसके बजाय बिना किसी रीजन के वो सिर्फ एक थॉट ही कहता है कि जो फाइटिंग हुई है ये हजारों सालों से चली आ रही है और ये व्हील बॉडी का, व्हील एम्परर बॉडी का एक पाथ है जहाँ पे फिजिकल बॉडी और इनर बॉडी दोनों को ही स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत होती है। इसीलिए मैं इस पाथ को फॉलो कर रहा हूँ और अपनी फिजिकल बॉडी को ट्रेन कर रहा हूँ, क्योंकि बॉडी को कंट्रोल करने के लिए कोई का यूज करने के लिए लगभग दस हजार तरीके हैं और ये उन्हीं एक तरीकों में से एक है। जो कोई का पाथ होता है वो टेन थाउजेंड पाथ होते हैं। हर एक पाथ आपको उसी एक मंजिल की तरफ लेकर जाता है, लेकिन उनकी जो इंटेंट ऑफ पावर होती है वो अलग-अलग होती है। ओल्ड मैन की जो आवाज होती है एकदम साफ और क्लियर होती है, जो देखकर जॉन भी हैरान होते हुए कहता है, बात तो सही है, डुई कुई के हजारों तरीके हैं, लेकिन अंत में जो चीज है वो सेम ही है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि ओल्ड मैन जिस चीज को कल्टीवेट कर रहा हो वो वुडन कोई हो अपनी कोई को ट्रेन करने के लिए, या फिर ये नॉर्मल लकड़ी काटने का कोई तरीका हो? आखिरकार ये जो एशियन कॉन्टिनेंट था यहाँ पे कल्टीवेट करने के बहुत सारे तरीके थे, लेकिन ऐसे भी काफी सारे लोग थे जो कल्टीवेट नहीं करते। तब जान कहता है, क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि इसका क्या मतलब है, क्या आप कोई को कल्टीवेट नहीं कर रहे? जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, दुनिया ऐसी काफी सारी चीजों से भरी हुई है और हर एक चीज का अपना एक मेथड है। डू कोई को ट्रेन करना एक ऑफिशियल तरीका है, लेकिन आप अभी भी नहीं जान सकते कि ये दुनिया कितनी बड़ी है। कोई के अलावा भी तो एक पाथ हो सकता है। और जैसा कि मैंने कहा, कल्टीवेशन के रास्ते में हजारों पाथ हैं और हजारों टाइप की चीजें, तो हर एक पाथ एक जैसा भी नहीं है। जैसे कि मैं कहूँ, क्या आप अगर एक्सट्रीम स्पिरिचुअल पावर को कल्टीवेट करते हैं तो भी आप डाउडी बन सकते हैं, लेकिन ये डोकुई को कल्टीवेट करने वालों के कंपैरिजन में थोड़ा वीक होगा। आप अपनी फिजिकल बॉडी को भी ट्रेन कर सकते हैं, लेकिन ये कोई और स्पिरिचुअल पावर के कंपैरिजन में वीक होगा। ऐसे ही काफी सारे पाथ हैं, आप जिसे चाहे उसे कल्टीवेट कर सकते हैं। जब आप फ्यूचर में बहुत स्ट्रांग होंगे तब आपको पता चलेगा कि पहले आप कितने वीक थे। साथ ही इस कुई को कल्टीवेट करने के लिए एक तरीका माना जा सकता है, सिर्फ इसे ही एकलौता तरीका नहीं माना जा सकता। जो देखकर जॉन कहता है, ऐसा लगता है कि यह कॉन्टिनेंट मेरे लिए कुछ और भी ज़्यादा एडवेंचरस और एंटरटेनिंग होता जा रहा है। भले ही अगर आज ताकत कमज़ोर है, मैं एक दिन स्ट्रॉन्ग ताकत को ज़रूर फॉलो करूंगा और एक दिन मैनलैंड में ज़रूर जाऊंगा। जिसके बाद जोयान की तरफ देखते ओल्ड मैन अपना सिर हिलाता है। तभी जोयान कहता है, ओल्ड मैन क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ आप कहाँ से हैं और आपने मुझे ये सब क्यों बताया? जॉन बड़ी उलझन से उसे देख रहा होता है, जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, तुम्हें बाद में पता चलेगा छोटे साथी, अभी तुम काफ़ी अच्छे हो और कड़ी मेहनत करो और उस दिन का इंतजार करो जब तुम एक ग्रेट पर्सन बनोगे। मुझे उम्मीद है कि तुम मुझे निराश नहीं करोगे। ओल्ड मैन बात खत्म करने के बाद मुड़ता है और आगे की तरफ जाने लगता है। हालांकि वो दो कदम ही आगे बढ़ा था। तभी जान कहता है, मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ ओल्ड मैन, क्या मुझे बता सकते हो क्या आप जियो? इससे पहले कि जॉन अपनी बात कह पाता, वो ओल्ड मैन हंसते हुए गायब हो जाता है, जो देखकर जॉन हैरान होता है कि ओल्ड मैन अचानक से गायब कैसे हो गया। तभी आवाज आती है, आप जिस पर्सन को ढूंढ रहे हैं वो कैंगलोंग माउंटेन के सेवेंथ पीक के भीतर बैठा हुआ है। ये ओल्ड मैन की आवाज होती है, लेकिन ये ओल्ड मैन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा होता, लेकिन इसकी आवाज ने जॉन को चौंका दिया था। जॉन तुरंत ही कहता है, कैंगलोंग माउंटेन की सेवेंथ रेंज। जॉन चुपचाप उस मिस्टीरियस ओल्ड मैन के बारे में सोचता है कि यह सचमुच काफी अद्भुत था। जिसके बाद कैंगलोंग माउंटेन के सेवेंथ माउंटेन पीक के सामने जॉन जो काले कपड़े पहने हुए होता है खड़ा हुआ होता है और सोच रहा होता है कि उसे क्या करना चाहिए। और जॉन से ज्यादा दूर नहीं, लेकिन बादलों के ऊपर एक ओल्ड मैन अपीयर होता है। यह वही ओल्ड मैन था जो जॉन को अभी अभी दिखा था। यह तुरंत ही कहता है, ये पर्सन, ये बच्चा वास्तव में इसके अंदर मुझे उसकी सोल महसूस होती है। क्या ऐसा हो सकता है कि यह हजारों साल पहले नहीं मरा था, या क्या ऐसा हो सकता है कि ये इसका रेइंकार्नेशन है? लेकिन ये इम्पॉसिबल है। मैंने इसकी एक कैलकुलेशन कर ली है और उसका लाइफ मार्क। हालांकि केवल एक चीज जो मुझे अजीब लगता है ये अभी भी है कि उसके ओरिजिन का पता लगाना, मैं उसका अनुमान नहीं लगा सकता, जैसे कि वो इस दुनिया से हो ही ना। साथ ही उसके फ्यूचर के अचीवमेंट भी क्या होंगे मुझे ये भी नहीं पता। हालांकि मुझे नहीं पता कि यह कौन है, लेकिन ये इतना भी आसान नहीं। मुझे उम्मीद है कि यह बंदा इस कॉन्टिनेंट को बचा सकता है। इस ओल्ड मैन की आंखें थोड़ी देर के लिए चमकती हैं, लेकिन अंततः एक लंबी आह में बदल गई होती हैं। हालांकि जॉन को यह सब नहीं पता था, क्योंकि इस टाइम पे जॉन तो केवल एक बंदा जो कि जो युआन था उसे ढूंढ रहा होता है। कैंगलॉन्ग माउंटेन के सेवेंथ पीक पर जॉन सात दिनों तक यहाँ रहता है। जॉन यहाँ पे कुछ खतरनाक और अबनॉर्मल चीजें देखी होती हैं। यहाँ वो बैली थी जो चम्मच जैसी होती है। एंट्रेंस गेट बेहद छोटा होता है, लेकिन अंदर जो जगह होती है वो काफी बड़ी। यहाँ के आसपास एक इनविजिबल बैरियर होता है जो टुइकी कॉन्टिनेंट में कुछ पावरफुल सेक्टों द्वारा क्रिएट किए गए डिफेंस बैरियर की तुलना में स्ट्रॉन्ग माना जा सकता था। साथ ही यहाँ पे इस जगह को सेंस नहीं किया जा सकता था अगर उस मिस्टीरियस ओल्ड मैन ने जॉन को यह जगह नहीं बताई होती।
तो शायद जॉन कभी भी इस जगह पर आ ही ना पाता या इसे ढूंढ ही ना पाता। जॉन तुरंत कहता है ये जगह सचमुच बिल्कुल भी क्लियर नहीं और बिल्कुल भी विजिबल नहीं है। कोई सरप्राइज की बात नहीं, जिन लोगों ने पास्ट में सीनियर जो युआन को खोजने की कोशिश की उनमें से कोई भी इस हिडन प्लेस को कभी नहीं खोज पाए। आखिरकार जॉन को पता था जियो युआन जिनकी ताकत सेवन स्टार डाउडी तक पहुंच गई थी वो पर्सन कोई नॉर्मल पर्सन नहीं होगा। साथ ही जॉन उस पर्सन को खोजने में इतना टाइम इसलिए बिता रहा था क्योंकि जॉन जानना चाहता था कि एशियन कॉन्टिनेंट पर जियो क्लेन और अदर सात क्लेन है या नहीं, और यह भी अच्छा होगा अगर वो जियो क्लेन के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन हासिल कर सके। जॉन तुरंत ही कहता है जियो युआन, क्या मैं आपसे डुइकी कॉन्टिनेंट में गायब हो चुके डाउडी का और लोगों का पता लगा सकता हूँ या कोई इंफॉर्मेशन हासिल कर सकता हूँ? जॉन की आंखें चमक रही होती है और वो इस जगह को देख रहा होता है। घाटी के मुहाने पर जॉन रिस्पेक्टेडली ग्रीट करते हुए कहता है जूनियर जोयान सीनियर जियो युआन को ग्रीट करता है, सीनियर क्या आप मुझसे मिल सकते हैं? जोयान की आवाज गड़गड़ाहट की तरह होती जो पूरी वैली में गूंजती है। थोड़ी देर बाद एक ओल्ड आवाज आती है, मैं जियो युआन हूँ, अंदर आओ। और इतना कहने के बाद आवाज आना बंद हो जाती है। जॉन जब इस आवाज को सुनता है तो बिल्कुल भी संकोच नहीं करता और वैली के अंदर चला गया होता है। साथ ही ये जो इनविजिबल बैरियर था जो पहले उसे रोक रहा था वो भी गायब हो गया होता है। जॉन जानता था कि इसी आवाज के मास्टर ने ही इस बैरियर को गायब किया था। साथ ही ये जो ठंडक होती है आसपास फैली हुई, ये जॉन की बोन मैरो और जॉन की पूरी बॉडी में फैल गई होती है। साथ ही जॉन के प्रेजेंट टाइम की जो पावर थी वो टू स्टार डाउडी पर थी और इसमें भी थोड़ा थोड़ा सुधार हो रहा होता, लेकिन ये बहुत छोटा था। जॉन एक टू स्टार डाउडी जबकि सामने वाला बंदा सेवन स्टार डाउडी, ऑब्वियसली उसे इस कॉन्टिनेंट के अंदर फर्स्ट रो में रखा जा सकता था। तो जियान की तो बात ही नहीं, भला जियान को उसकी बॉडी पे प्रेशर और ऑरा कैसे महसूस नहीं हो सकता था। साथ ही जो ठंडक होती है काफी ज्यादा रेयर होती है। जॉन तुरंत ही कहता है ये अभी भी बॉर्डर एरिया है, अगर मैं और डीप एरिया तक जाऊं तो अंदर और कैसी ठंडक होगी। जहां तक बात है जियो युआन की, तो उन्हें इस वैली के डीप एरिया में रहना चाहिए। जॉन के दिल में अभी भी उन्हें लेकर थोड़ी सी रिस्पेक्ट होती है जिससे वो कभी नहीं मिला। आखिरकार वो अगर इतनी कोल्ड प्लेस में कल्टीवेट करने में कैपेबल है तो ये दिखाने के लिए पर्याप्त था कि वो कितने पावरफुल और अपनी चीजों को लेकर कितने सीरियस पर्सन है। तो चलो गाइस अब नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि जोआन जियो युआन से मिलने के बाद क्या बातचीत करेगा। तो आई होप कि तुम लोग को वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पे कमेंट कर देना। नेक्स्ट एपिसोड में देखते हैं जो युआन डाउडी कॉन्टिनेंट वाले हैं या डाउडी कॉन्टिनेंट वाले। तो bye bye three family, good morning, good afternoon.